हिसा हिस लट्स टाइम व न मैं स्वर्श्ट टैडट की एक क्लास देख चुके थे जर ethic उसमें फर्स्ट टैड क्या होता है मैंने बताया था कि फर्सटल बता चुका था प्रोसेस है जब कोई किसी का एक्सिडेंट हो जाता है तो एक्सपर्ट के आने के पहले जो प्राइमरी उसको क्या दिया जाता है ट्रीटमेंट दिया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं फर्स्टेड बॉलते हैं फर्स्टेड बॉक्स भी देखा था थोड़ा सामने फर्स्टे का मतलब क्या हुआ एक मतलब यह याद रखना कभी कभी पूचा जाता है कोश्ञा करके का मतलब एयर वे कि का मतलब ब्रीधिंग ये सुस्व सन क्όmy क्सिक मतलब शर्कूलेशन इसका मैं ने बता चुका था क्या-क्या भूता है तillä यकना और फर्स्ट एड के क्या-क्या उद्देश है ये भी पिछली क्लास में उने पड़े थे सबसे पहला लाइफ प्रिजर्विंग लाइफ को बचाना ही फर्स्ट एड का उद्देश है ना लाइफ को सेव करना जैन उसके बाद कोई भी नुक्षान ना हूँ जैसे जाते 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 कुछ ज्यादा सीरियस ना हो जाएवू इसलिए फच्टेट दिया जाता है और क्यों दिया जाता है रिकवरी रिकवरी को तेज करने के लिए ठीक है न यह देख लिए थे हमने इसके आगे हम देखें फिर इसके बाद हमने यह ABC भी देखा था पिछली क्लास में क्या होता है यदि कोई दुरगट ना हो चुकी है एक्सिडेंट हो चुका है तो सबसे पहले उसका क्या चेक कर करना है आब एर्वे देखना है कि भाइस्नास लियुले के दर ऑखें तो सई करना है थीक है तो चेक करो फिर उसकी ब्रीधिंग फिर शर्कुलेसे uwां पिश्रोगारा जिवित रहता है तो देखना है हमारे को टीक है 5 कि जब दुरगट ना हो जाए कि दॉन्ट भी पैनिक नहीं तो एक दम हड़बड़ी में आ गए और यह क्या हो गया एक दम घबरा गए तुम घबराहट एक ऐसी भावना है मतलब घबराना बिल्कुल नहीं और एक ऐसी भावना है कि तुम्हार को कितना ही अच्छे से अच्छा आते रहे फिर भी तुम गल भी कर देते हैं कर देते ना यह एक बड़ी समस्य आ है तो जब भी कोई दुरगट नहीं हो सबसे पहला का खबराना वेगे ठीक है इसमें प्राये लोग क्या करते हैं गलती कर बढ़ते हैं तिंगे क्योंकि वह घबरा जाते हैं अज्ञानता वांग गलती घबराहट का ही परिड़नाम होती है ठीक हैं कभी-कभी गलती मैंने गलती बुला कभी अग्ज्यानता में पढ़ा हुआ है क्या पढ़ा है कि जब तक हम प्थर ना होग किसी कि सब्सक्राइब कों चलाने के लिए या उसके बारे में हमको तसके कि भापर जांकरिकंद लगती ठीक है उसी का तो प्रात्मिक उपचार करते समय एक्सिडेंट हो जाए तो एकदम पॉलाइट और काम और सांत मन से काम करना है एकदम पैनिक नहीं करना है प्रात्मिक उपचार करता को जो प्रात्मिक उपचार करता है उसको सांत होना चाहिए को इसतिर द्रस्तिकोण एप्रोच उसकी क्या होनी चाहिए एक दम श्रेइट होनी चीज सीधि एप्रोच की ज़र्दध होती है यहाद प्रात्मी को उपचार करता घवराएगा तो क्या होगा अब तुम घवर आध में नहीं क्या होता है कभी-कभी हाथ भी लगते ही गलती कर बैठेगा परिणाम सुरुप क्या करता है गलती कर बैठता है और क्या होती है वह सबसे बड़ी विक्टम जो रोगी यह जो यह होता है उसके लिए सबसे बड़ी समस्या हो हो जाती है फिर वह क्या करेगा रिकवरी नहीं करेगा या फिर उसको जल्दी वहां तक पहुंच नहीं पाएगा निपड़ जाएगा तो यह परेट्स यह इसके जैसे घबरान नहीं यह कैसा घबरा रहा है पारेट्स मूई देखा है कि आपको इस समय एकदम काम अप्रोच रखनी है ठीक है बाद समझ में आ गई ओके आप नेक्स बड़े यह अप्रोच होनी चाहिए समझ रहे हैं मतलब इदर चलना नहीं है हमारी एकदम सांथ स्ट्रेट पोजिशन और ऐसी कॉन्फिडेंट नजर आना चाहिए दिख रहे हैं दोनों कॉन्फिडेंट नजर आ र श् sahaj सहने तो थेज थेज भागता है इंसन तो यह समझ्च बनती है अब जाधा छी ज्यादा मॉला कनैटिट नोर्वन. प्रिस्तिति अइसी हो तो यह करना है हमको मेडिकल इमर्जनसी करना है अगर परिस्तिति ज्यादा नहीं है तो यह नहीं करना है यह परिस्तिति की मांग हो तो परिस्तिति की मांग ना हो तो बिलकुल नहीं बुलाना है कि चिभर बुला लेना चाहिए पहले तो फुर्षट करना चाहिए उसके बाद बुला लेना चाहिए यहां यहां ऐसा है एक हैं हमको सब पहले तो जीवन राक्षक इसमाहल बनाना है यहां यहां ने बहुत क्योंना मतलब मेरा मतलब यह है कि माहुल वहां का अच्छा होना चिये को अलग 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 दृस्टिकौरार तो अरे अलग-अलग माहुल में अलग-अलग द्रष्टिकोण बनता है देख रहें अभी कौन सा द्रष्टिकोण बन रहा है तो यही आउँ सकता है कि आपको वहां पर ऐसा माहुल बनाए रखना है कि जीवन रक्षक माहूल बना रहे है मदलब वातरों ठीक ठाक से माहूल की जानकारी वह जूने चाहिए जो जैसे को न उसको माहूल की जैसे रहना चाहिए वहां का कुछ और समझेंräge सब पता होना तो यही खत्रे में आ जाए पहले तो किदर जा रही है क्या हो रहा है मतलब यह ऐसा देखने लगे तो यही आइसा हो जाए तो फिर तो वह जो विक्टम है वह तो निपटी जाना है यह मैडम आई तो इसको यह अलग ही एक्छा होने लगी तो इस टाइप का माहूल नहीं बन कि दूना हूर मतलब नुकसांन ना हो जैसे कुछ ज्यादा ही लग गया है तो ज्यादा छतine नहीं आ इसके लिए और ज्यादा उसको ये ना कर दें चीर यह चाटी है तो जाए प्र दा ह offended lawn की को बहुए में जहां-छा कि जादा और उसको दिकत नहीं होनी चाहिए लकट लगा है या कुछ भी हुआ है दुरगटना तो उससे ज्यादा हाब नहीं होना ची इस वज़े से भी हम क्या करते हैं ठीक है तो इसको थोड़ा सा रीडेट आउट कर सकते हैं जहां से खुन बह रहा है उसे सही तरीके से रोकनी की कोशिस करनी चाहिए यदे पी जरूरत ना हो तो घयल व्यक्ति को इधर उधर नहीं घुमाना चीए तो तुम पल्टाए जा रहे हैं उसको अ कि अध्यान में रखते हुए काम करना है तो खुझ भी ना कर वेटी ठीक है यह ध्यान रखना है डूनोहार वर्क एस ववन राइट मांड़ राइट माइंडेड होना चीए टीम वर्क नहीं तो किसी से खुनस ना निकाले हैं इस समय पे आप तो मैं गुमाता हूं तेरे को कि अध्यान देते रहे ठीक है उसको अध्यान देते रहे उसको बाचित करके उसका बढ़ाओ अस्वासन भढ़ाए कि भाई कुछ नहीं हुआ है यू विल भी पाइन पार्टनर यह देखो यहां भी बता रहा है कि तुम ठीक हो कोई दिक्कत नहीं है यह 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 इसको यह द्यान रखना तो तो गया ऐसा नहीं बहुत जो देखो करना है ताकि उसको थोड़ा मोटिवेशन बना रहे हैं इसके अंधर इन जिचे को ध्यान रखना है कि स्टॉप बलीडिंग मतलब जादा यदि बलीडिंग हो रही है तो उसको क्या करना है रोकना है बहरायत रोकना कैसे हैं ऐसा दबाव लगा कर तुर्ण कीश्रेक खतरनाक कौन से मिश्रें प्लॉद लाएग है तुर्ण करने हैं यह देख पा रहे हो होगे यह गोल्डन हावर्स की खतरनाक तोन से समय होता है जब एक्सिडेंट होता है और उसके बाद एक्सिडेंट के पहले किसे बाद में होगा ना एक्सिडेंट के वाइक्सिडेंट के प्रारंब के 203 में क्या बोलते हैं इस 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 जल्दी से जल्दी होसके हमको फस्ट्ट्ट देना है और क्या करना है इसको झाल रसाज़mot जितने कम समय में जितना कम समय लगेगा इसको चल्सकों चीकट सथ दी जाएगी उतना अच्छा होगा एकogram में तो गोल्डन हावर शमच में आ गया है क्या होता है दुर घटना के बाद का तीस मिनट मैं फार गोल्डन हावर यह जल्दी उसके उसको हंपरेटल मैं ताकि उसके मरने की सव भल्ब क्या हो जाएगी दोड़ी कम सब्सक्राइब तम पढ़ा ले में ठीक है यहां गाली से गिर गया है और यहां पर तीस मिनट लिख लेना गोल्डन वाली घड़ी इसी लिए लगाया है यह गिर गई मैडम मैडम नहीं सर है अच्छे तुम्हार को मैडमी नेजर आएगी सब्सक्राइब करने वाले को अपने हाथ दोकर सुखा लेने चाहिए ने तो वहीं हाथ से कर दे और ज्यादा इंफेक्शन चाहिए दस्ताने पहनने चाहिए वैसे हमारी यादत नहीं होती है सब्सक् इससे बचाओ किया सके इसलिए आए इस तो करना है क्या होता गय और टायर। लगा दिया फाथ पर ये नहीं कहली क्रता है इन कोई साब और झाल्ल लगाने हैं यह याद्रृट्ण लोकल मेडिकेशन्स और कट और ओपन वांड मतलब घा होता है तो जैसे यह रहता है ना जला हुआ मास कटा हुआ जो रहता है उस पर डाइरेक्ट यह लगाने इसको फाइदा नहीं कोई क्रिमघ्या करना है जैसा कि हुआ है उसको में इटा हो से सब करना है यह सब ठीचेशन बढने के चांसे कम रहेंगे सुरक्चाइक दालना है उसे समझे सुरक्चाइक आदत है उसे प्रिक्सित करें